देश के पहले CDS general Bipin Rawat theatre command पर काम कर रहे थे। 31 दिसंबर 2019 को जब जनरल बिपिन रावत ने सीडीएस का पद संभाला था, तब उनका सबसे बड़ा काम तीनों सेनाओं में तालमेल बैठाने का था। इसके साथ ही उन्होंने तीन साल के भीतर थिएटर कमांड बनाने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। पिछले साल दिसंबर में हेलीकॉप्टर क्रैश में जनरल बिपिन रावत का निधन हो गया था। तीनों सेनाओं को संयुक्त रूप से मजबूत करने के लिए आधुनिकीकरण करके थिएटर कमांड बनाने का प्रोसेस को अंतिम रूप दिया जा रहा है। इसी के तहत रक्षा मंत्रालय ने लोकसभा में विधेयक पेश किया। भारत में थिएटर कमांड बनाना जनरल बिपिन रावत का ड्रीम प्रोजेक्ट माना जाता है। नमस्कार, मैं हूं सलोनी सरीन। क्या होता है थिएटर कमांड? थिएटर कमांड का मकसद भविष्य की सुरक्षा चुनौतियों से निपटने के लिए तीनों सेनाओं को एक छत के नीचे लाना है। चार नए थिएटर कमांड बनाने पर बिपिन रावत काम कर रहे थे। रावत जिस थिएटर प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे, वो प्रोजेक्ट चीन और पाकिस्तान से आने वाले खतरों से निपटने में अहम रोल अदा करेगा। दरअसल थिएटर कमांड्स का सबसे सही इस्तेमाल युद्ध के दौरान तब होता है जब भविष्य की सुरक्षा चुनौतियों से निपटने के लिए तीनों सेना प्रमुखों के बीच तालमेल होती है। थिएटर कमांड से बनी रणनीतियों के अनुसार दुश्मन पर अचूक वार करना आसान हो जाता है। तीनों सेनाओं के संसाधनों और हथियारों का इस्तेमाल एक साथ ही किया जाता है। थिएटर कमांड की जरूरत क्यों होती है? 1999 में भारत ने पाकिस्तान के साथ कारगिल की जंग लड़ी। इसके बाद बनी कई समितियों ने थिएटर कमांड और चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के पद की स्थापना के सुझाव दिए थे। इसी के साथ अभी देश में करीब 15 लाख सशक्त सैन्य बल है। इसे संगठित और एकजुट करने के लिए थिएटर कमांड की जरूरत है। एक साथ कमांड लाने पर सैन्य बलों के मॉडर्नाइजेशन का खर्चा कम हो जाएगा। किसी भी आधुनिक तकनीक का इस्तेमाल सिर्फ एक ही सेना नहीं करेगी, बल्कि उस कमांडर के अंदर आने वाले सभी सैन्य बलों को उसका लाभ मिलेगा। अभी तक होता यह है कि युद्ध की स्थिति में तीनों सेनाएं अपने अपने हिसाब से तैयारी करती हैं और ज़रूरत पड़ने पर कोऑर्डिनेशन किया जाता है, लेकिन थिएटर कमांड होगी तो तीनों सेनाएं मिलकर तैयारी और रणनीति बना सकते हैं। इतना ही नहीं, थिएटर कमांड होने से टेक्निक और हथियार भी आसानी से साझा किए जा सकते हैं। देश में अभी तीन सेनाओं के अलग-अलग सत्रह कमांड्स हैं, सात थल सेना के पास, सात वायु सेना के पास और तीन नौ सेना के पास। इसके अलावा एक स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड है जो परमाणु शस्त्रागार को सुरक्षा देता है और उसे संभालता है। इसकी स्थापना साल 2003 में की गई थी। इनके अलावा देश में सिर्फ एक थिएटर कमांड है। इसकी स्थापना साल 2001 में अंडमान निकोबार में की गई थी। तो फिलहाल के लिए इतना ही। Thank you.